अगर आप भी Facebook पर कुछ इस तरीके की problem face कर रहे हो, login approval needed और उसकी वज़ा से आप अपने Facebook account में login नहीं कर पा रहे हो या फिर हो सकता है कि आपको कुछ इस तरीके का error आ रहा हो जहां पर आप से code मांगा जा रहा हो, mobile number के थुरू या फिर email address या फिर identify करने के लिए बोला जा र करना है, यह सारी से आज मैं इस वीडियो में आपको explain करने जा रहा हूं, भाई साहब अगर आप भी यह problem face कर रहे हो, Facebook login approval needed और आप अपने Facebook को अप्रूब नहीं कर पा रहे हो, login को अप्रूब नहीं कर पा रहे हो, अपने Facebook में login नहीं हो पा रहे हो, तो ऐसे मैं आपने क्या करना है, देखो जहाँ पर मेरे में Facebook light and Facebook official app दोनों install है, दोन जगा पर मैं use करता हूं, लेकिन आप हो सकता है कि आप इन में से कोई एक app use करते हो, तो मैं यहाँ पर Facebook official app use करता हूं, तो उस पर हलका सा प्रेस रखेंगे, app info में चले जाएंगे, अगर आप Facebook light यूज करते हो, तो उस पर हलका सा प्रेस रखेंगे और app info में चले जाना, वहाँ पर जाने के बाद आपने देखना है permission, चाहे आप जो भी यूज करो, Facebook light या फिर Facebook official app, आपने वहाँ पर जाने के बाद चेक करना है कि भाई साब आपने उनको क्या क्या permission दे रखा है, सारी permission आपने दिया है या फिर नहीं दिया है, allow किया है, या फिर deny किया है, यह सारी चीज़े चेक करनी है, सबसे important है इसको permission होना चाहिए, आपने देख लेना है कि all permission हो Facebook को और Facebook light को, जैसा कि मैंने यहाँ पर all permission दे रखाया है, इसके बाद अगर इसके बावजूद आपको verify के लिमें दिक्कत आ यह आप नहीं कर पा रहे हो, तो आपने Google Chrome open करना है, Facebook login not approved, यह आपने search करना है Google Chrome open करके, जैसे आप यह search करोगे, काफी सारे links आजाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, इन में से जो first link है, Facebook approval यह आपने use नहीं करना, इस पर बिल्कुल भी click मत करना, second link मिलेगा, Facebook help center, इस पर ही आपने click करना है, उसके बाद कुछ इस तरीके का interface आजाएगा, help center का search के लिए option मिलेगा, यहाँ भी search करना है, Facebook login approved, और उसके बाद दोबार से आप click करोगे, उसके बाद काफी सारे articles आजाएंगे, आपके search किये हुए keyword पे, तो यहाँ पर आपको first वाला ही मिल करना है, click जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, मैं करता हूँ इस पर click और जैसे इस पर click करेंगे, कुछ इस तरीके का interface आपके सामने आ जाएगा, और यहाँ पर भाई साब से नीचे आजाना है, scroll down नीचे करके, और आपको मिलेगा was this useful, तो आपने करना है no, उसके बाद second option, this solution doesn't work, इस पर आपने click करना है, और उसके बाद भाई साब आपको इस box में क्या लिखना है, वो आपको आपके screen पर भी नजर आ रहा होगा, और आपको कोशिस करना है कि मैं description में भी दे दू, otherwise आप यहाँ पर इसका screenshot लेके copy paste कर सकते हो, तो इस तरीके से लिखने के बाद आपने कर देना है इसे submit, बहुत ही simple है guys, जो steps मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इसे follow करते हो ना, तो 24 hours के भीतर आपका account recover हो जाएगा और आप उसमें login कर पाओगे, बिना किसी problem के जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने इसे submit कर दिया, submit करने के बाद वही 24 hours तक आपने wait करना है, email पर आजाएगा recovery code और आप वहाँ से login कर पाओगे, I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगे, वीडियो पसंद आई तो यार वीडियो को like करो, और शैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि यार आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन वीडियो को देखने के बाद चैनल सब्सक्राइब करना भूल जाते हो जो की गलत बात है